आज के वीडियो में हम चिसल ब्रश को कंटिन्यू करेंगे और इससे पहले हमने चिसल, चिसल थ्री डी दो ब्रश कवर कर लिए हैं। आज चिसल ग्रुप का तीसरा ब्रश हम देखेंगे, जिसमें चिसल क्रेचर नाम से एक ब्रश पड़ा हुआ है हमारे ZBrush के अंदर, उसका यूज़ करेंगे। तो चलते हैं, ये डॉगी वाला जो कैरेक्टर है इसको हमें यहाँ पर लेना है। डबल क्लिक करेंगे तो डॉगी कैरेक्टर हमारा यहाँ पर ऐड हो जाएगा। और इसके लिए हम क्या करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इसका केवल ये फेस जो है ये हमारे पास रहे, बाकी सारा का सारा मॉडल जो है वो यहाँ से गायब हो जाए। तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल शिफ्ट और आल्ट बटन को प्रेस एंड होल्ड कर लेंगे और ड्रैग करके हम यहाँ तक ऐसा छोड़ सकते हैं। ये तो जितना भी हिस्सा था वो गायब हो चुका है और उसको परमानेंट यहाँ पर ऐप प्रेस कर सकते हो तो हमारे पास केवल और केवल इसका फेस रह गया। तो हम चलते हैं, इस पर काम करेंगे। ये बहुत ही लो पॉली बना हुआ है जो फेस है, इसको हाई पॉली थोड़ा सा करने के लिए कंट्रोल डी कर सकते हैं। अब हमारे पास मॉडल आ चुका है, देखते हैं ब्रश कहाँ पर पड़ा है। तो आप कीबोर्ड से बी बटन प्रेस करोगे तो सारे ब्रश ओपन हो जाएंगे, लेकिन हमें चिसल ब्रश चाहिए तो आपको सी बटन प्रेस करना पड़ेगा। यहाँ पर देखिए ये दो ब्रश हैं, चिसल और चिसल थ्री डी, जिनको हमने लास्ट वीडियो में कवर किया हुआ है। आज हम देखेंगे चिसल क्रेचर। तो ये क्रेचर नाम से ही पता चल रहा है कि यहाँ पर क्रेचर्स जो जानवर होते हैं उनके पार्ट्स कुछ हमें मिलने वाले हैं। तो हम जैसे इसको क्लिक करेंगे ये ब्रश यहाँ पर लोड हो जाएगा और उसके पार्ट्स जो क्रेचर्स के पार्ट हैं वो हमें यहाँ पर देखिए बहुत सारे मिल जाएंगे। तो देखिए जैसे उनकी स्किन कैसी होती है, यहाँ पर अलग अलग स्किन है, यहाँ पर उनकी आइज़ कैसी होती है, उनके ऊपर जो हॉर्न बने होते हैं सिंग वो कैसे होंगे, उनके जो दांत होते हैं जैसे हाथी के दांत टूटे हुए या नुकीले दांत, वो सारी चीज़ें हमें मिल रहे हैं। क्योंकि ये क्रेचर का ही ब्रश है तो हमें क्रेचर से रिलेटेड चीज़ें ही मिलेंगी। उनके ईयर वगैरह ये सारी चीज़ें हम यहाँ से ले सकते हैं, तो इनका यूज़ करेंगे। हम चाहते हैं कि यहाँ पर ये जो, जो इसके ईयर हैं, ये ईयर हमारे ये वाले होने चाहिए, ये नहीं होने चाहिए। तो आप क्या करो, ये ईयर यहाँ से गायब कर दो। कैसे गायब करोगे, आ, आपको क्या करना है, सबसे पहले तो सिमेट्री ऑन करनी, एक्स बटन प्रेस कर लो ताकि दोनों साइड में सिमेट्री ऑन हो जाए। और आप शिफ्ट प्रेस करके या ब्रश का साइज एस प्रेस करो, ब्रश का साइज छोटा करो और ये शिफ्ट प्रेस करो और यहाँ पर क्लिक करो। तो देखो ये स्मूथ हो रहे हैं, ये जो ईयर थे ये स्मूथ हो रहे हैं, ओरिजिनल बॉडी के साथ मर्ज हो रहे हैं। शिफ्ट बटन के साथ जब भी आप ब्रश चलाओगे तो वो हमेशा स्मूथ करेगा, राइट। तो देखिए काफ़ी कुछ हमने ये स्मूथ कर दिया है। एंड uh, आप कह सकते हो कि इसके ईयर जो हैं वो हमने ख़त्म कर दिए हैं। बिना ईयर के डॉग कैसा लग रहा है, बड़ा अजीब सा। चलो इसको ईयर लगाते हैं। तो क्योंकि हमने chisel three D brush use किया हुआ है, लोड किया हुआ है, तो हम चलते हैं ईयर यहाँ से आसानी से हम ले सकते हैं। तो ये हमारे पास में ईयर है या फिर ये ईयर है, हम दोनों में से कोई भी ईयर यूज़ कर सकते हैं। तो सिमेट्री आपकी ऑन है, दोनों साइड में देखिए पॉइंट आ रहा है। आप क्लिक कर सकते हो इस टाइप से और थोड़ा सा ड्रैग कर सकते हो। देखिए आपके कान बन गए।
पर प्रॉब्लम ये है बड़े रफ बने हुए, राइट। तो हम क्या करेंगे, कंट्रोल डी प्रेस करेंगे और मॉडल पे डिवीज़न बढ़ाएंगे। देखिए जैसे हम कंट्रोल डी प्रेस कर रहे हैं मॉडल पे डिवीज़न बढ़ रहे हैं। अब आप chisel brush को यूज़ करिए, देखिए chisel brush अब आपको साफ साफ दिखाई दे रहे हैं, राइट। ये तो आप इनको वापस से यहाँ पर इनके ईयर को, ये देखिए हमने दोबारा से लगा दिया है ईयर को, पर ये ईयर देखिए जो लगे हैं ये बॉडी पार्ट के साथ अपने आप मर्ज होके जुड़ के आ रहे हैं, हमको ऐसा नहीं है कि जोड़ना पड़ रहा है अलग से, तो ये मेहनत हमारी बच जाती है। तो हमने एक नए कान यहाँ पर लगा दिए हैं। आप चाहते हो इसके जो, जो आइज़ हैं ये भी नहीं होने चाहिए, तो हम साइज़ ब्रश का छोटा करते हैं, शिफ्ट के साथ इसके आइज़ को भी हम यहाँ पर हटा देते हैं। शिफ्ट डी प्रेस करेंगे, ये लो पोली में हो जाएगा। लो पोली में होने से ब्रश जब चलेगा तो ये थोड़ा सा फास्ट चलेगा, इसलिए हमने इसको पहले लो पोली में कन्वर्ट किया है। तो हम इसको पहले स्मूथ कर लेते हैं इसकी आइज़ को, उसके बाद डी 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 प्रेस कर सकते हो ताकि ये अपने वापस से हाई पॉली में पहुंच जाए। इस बार ही हमको क्या करना है, यहाँ पर इसके आइज़ बनाने हैं। तो यहाँ पर देखिए आइज़ भी यहाँ पर हमें अवेलेबल है, आइज़ भी मिल जाएंगे। तो आइज़ बनाने के लिए ये देखिए हमने ये ऐसे रखना है, ये तो पहले से जो आइज़ थी वो हमने आइज़ को चेंज कर दिया है। देखिए तो हमने कान भी इसके लगाए हैं ये अलग से, और इसके आइज़ को भी हमने चेंज किया है। ये देखिए कहीं पर भी लगता है आपको थोड़ी सी रफनेस आ रही है, आप शिफ्ट बटन को प्रेस एंड होल्ड कर सकते हैं और इनको चला सकते हैं। शिफ्ट बटन से क्या होगा, आपका ब्रश जो है वो स्मूथ ब्रश में कन्वर्ट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर, और आपका जो शेप है वो मर्ज करा सकते हैं ओरिजिनल शेप के साथ में। देखिए अभी ये हो चुका आपके सामने। नाउ अब हम क्या करना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि इसके, इसके सर पे हॉर्न होना चाहिए। हालांकि इसके सर पे तो नहीं होगा, डॉग है, पर अगर लगाना है तो क्या करेंगे, ये देखिए हॉर्न का ऑप्शन है आपके पास में, एक तो ये है और भी हैं यहाँ पर आगे, ये देखिए आप उनमें से भी कोई ले सकते हैं। एक ये भी है यहाँ पर, कोई भी ले सकते हैं। तो ये फर्स्ट वन हम यहाँ से सिलेक्ट करते हैं। ये भी देखिए यहाँ पर भी एक ऑप्शन है, पर ये हॉर्न लेते हैं दोनों साइड में, क्योंकि सिमेट्री चाहिए हमको। साइज बड़ा करते हैं ब्रश का, क्योंकि थोड़े से बड़े साइज में चाहिए होंगे। ये देखिए जितने बड़े चाहिए आप उतने बड़े ले सकते हैं। ये तो आपने इसके हॉर्न भी बना दिए हैं इस तरह से। अभी नेक्स्ट हम क्या कर सकते हैं, इसमें और भी चीज़ों को ऐड कर सकते हैं। हम चाहते हैं इसकी स्किन थोड़ी सी स्कल फुल हो जाए, तो देखिए यहाँ पर स्किन के ऑप्शन है और स्कल फुल करने हैं तो देखिए यहाँ पर हम चला सकते हैं ये।
ये आप अगर मगरमच्छ बना रहे हैं, क्रोकोडाइल, टर्टल वगैरह, उनकी स्किन ऐसी होती है, तो उन स्किन्स को हम इसके थ्रू बना सकते हैं चिसल ब्रश के थ्रू। यहाँ पर हम डॉग के ऊपर अप्लाई करके देख रहे हैं, सिंगल सिंगल कॉलम भी बने हुए हैं, हम इनको भी यहाँ पर ऐसा कर सकते हैं। देखिए ये थोड़ा बुजुर्ग टाइप का लग रहा है, ओल्ड एज का, जिसके बाल यहाँ पर, हाँ चलो यहाँ पर भी बाल बना सकते हैं, थोड़े से बाल बनाते हैं ताकि लगे इसकी मूछ है यहाँ पर, तो कुछ इस टाइप से दिखाई दे रहा है। तो बड़ी आसानी से आप इन ब्रशेस के थ्रू स्कल्पटिंग कर सकते हैं। और देखते हैं यहाँ पर क्या ऑप्शन है। देखिए ये इसके दांत भी आ रहे हैं, हम दांत भी बना सकते हैं। हालांकि इसके दांत तो इतने बड़े नहीं होंगे, पर लगाने में क्या जाता है, जैसे हाथी के दांत होते हैं, हम इसके दांत लगा रहे हैं। थोड़ा सा टर्न कर रहे हैं नीचे साइड में, ये या बाहर साइड में दांत होने चाहिए, लाइक वाइज दिस. ये तो हमने दांतों को भी ऐड कर दिया है यहाँ पर। इनके अलावा आप देखिए ये कुछ बना हुआ है, इनको भी यूज़ कर सकते हैं। पता नहीं ये क्या है, आई थिंक मछली की जैसे सल्क होती है, हम उस टाइप से इसको दिखा सकते हैं, पर इसको ऐड कर लिया हमने। तो हमने यहाँ पर चिसेल क्रेचर नाम का जो ब्रश था उसके पार्ट्स को देख लिया है। आप इसको और अच्छा बना सकते हो, आ, थोड़ा सा टाइम और इसमें स्पेंड करके। तो आप यहाँ पर इनकी प्रैक्टिस करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। चिसल के अभी और भी ब्रशेज़ हैं जिनको कवर करना है। पिछली वीडियो आपने नहीं देखी तो आप देख लेना। चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट करना अगर आप किसी भी ब्रश पर या ZBrush के किसी भी टॉपिक पर स्पेशल वीडियो चाहते हैं तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.